Bugatti Chiron auction दुनिया भर में वाहनों से होने वाला कार्बन एमिशन बढ़ रहा है। ऐसे में सरकारों द्वारा वाहन निर्माताओं द्वारा अल्टरनेट और क्लीन फ्यूल पर चलने वाले वाहनों को तैयार करने का दबाव बढ़ रहा है। कई वाहन कंपनियों ने धीरे धीरे अपने पारंपरिक पेट्रोल और डीजल वाले इंजनों को बंद कर पूरी तरह इलेक्ट्रिक या अल्टरनेट फ्यूल से चलने वाले वाहनों को बनाने की घोषणा कर दी है। अब इन कंपनियों की लिस्ट में दुनिया की नंबर एक सुपरकार निर्माता बुगाटी बुगाटी भी शामिल हो गई है। हाल ही में बुगाटी ने अपनी आखिरी combustion engine car Bugatti Chiron Profilée Bugatti Chiron Profilée की नीलामी कर दी है। बुगाटी की यह आखिरी कार पेट्रोल मॉडल थी। इस कार की नीलामी आरम पेरिस कलेक्टर कार ऑक्शन में की गई। इस कार की नीलामी के लिए बोली न पाँच मिलियन डॉलर से शुरू हुई, लेकिन इस आखिरी कार को खरीदने के लिए लोगों के बीच ऐसी होड़ मची कि इसकी आखिरी बोली दस दशमलव सात मिलियन डॉलर, करीब अट्ठासी करोड़ रुपए पर समाप्त हुई। अंतिम डब्ल्यू सोलह इंजन से लैस इस बुगाटी हाइपर कार के लिए बोली इतनी अधिक इसलिए चली गई क्योंकि इस तरह के मामलों में बोली लगाने वालों को पता होता है कि उन्हें यह मौका दोबारा नहीं मिलेगा। होश बुगाटी शिरान प्रोफिली की बात करें तो यह कंपनी की सबसे तेज एक्सेलरेशन वाली हाइपर कार है। यह केवल 2.3 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ सकती है। वहीं इसे 200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ने में महज 5.5 सेकंड का समय लगता है। इस कार की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक है। बुगाटी शिरान प्रोफिली को कंपनी ने 2020 में लॉन्च किया था। इसके बड़े इंजन को ठंडा रखने के लिए कंपनी ने इस सुपरकार में एक बड़ा एयर इंटेक ग्रिल दिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कार के एक्सेलरेशन को बढ़ाने के लिए इसके गियर रेशियो को शार्ट रखा गया है। इससे इंजन को अधिक आरपीएम पर पावर देने की क्षमता मिलती है। डॉट सुपरकार निर्माता बुगाटी का 114 साल लंबा इतिहास है। बुगाटी शिरान प्रोफिली का नाम कंपनी के संस्थापक जीन बुगाटी की पहली कार सुप्रोफिली से प्रेरित है। बुगाटी शिरान की बॉडी पूरी तरह कार्बन फाइबर से बनाई गई है और इसमें कम जगह ही स्टील का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा कार के वजन को कम रखने के लिए किया गया है।